हाई फ्रेंट्स यह हमाँ पास बजाज पलसर 150 है जो कट सीट है इसमें जो है बजाज पलसर यह 180cc बाइक का जो चेचिस है उसमें जो है यह 150 का इंजन है तो इसमें डावल-dix-brake लगा हुआ है तो सिट बाइक जो दिक्कत क्या है फ्रेंट्स यह बाइक में पहला चीज तो एसमें किक नहीं है ठेक है यहाँ पर जो है किक नहीं है और दूसरा पहले इसमें कोई परकार का कोई पावर नहीं आ रहा है जससे बाइक जो है जो धक सकते हैं प्ज़िसे स्टार्ट कर रहे है और चला रहे है इस बाइक को तो यहां सबसे पहले सकते पहले प्राब्लम धार्खाइठेट का फैनल बैटरी मुपन करने27 और उसके बाद हमें पता चलेगा इस में क्या इसका फ्यूज खतम है, इसमें बैटरी, इसकी बैटरी है वो डाउंड हो गई, ठीक है, तो सबसे पहले हम इसका उपने करेंगे, तो यह साइट पैणल हमें उपन करना होगा, इस तरीके से, और यहां पे जो है, यहां कुछ जो हमें चेक करना होगा और यह इसकी बैटरी है तो यह जो है कि यह देख पाना है यह जो अर्थ का जो बायर है यह यह यहां से कट गया है कहां से कटा है यह यह जो चैन है कि अर्थ कोवार है यह यह यहांपर हाफ है तो इसका जो जो यहां पर यहां से इसे कर दिया हूं यहां पर और यहां पर टेपिंग भी कर दिया हूं दूसरा चीज इसका यह जो बैटरी का फोता है यहांसे जो है यहांसे जो इस बैटरी को पकड़ कke रखता है तो यह हमारा पास नहीं एसको इसे तार की mYou से यह यहां पर इसे कर दीयागा था कि बैटरी जो है बाहर नहीं अन्य Daarगकर आँ जुद गया थे जिससे एस ऑड़न की स्टार्ट करते थे भाई देखते हैं चावी निकालकर जो है पी लगाएंगे असे तरीके से और देख पार हैसमें पूरा लाइट ओन हो गया है इसका जो है और से सेल्फ लगाएंगे न्यूटल करेंगे भाई प्रोब्लम आती है और आपकी बाइक में किक नहीं है तो आप एक बार बैटी साथ फ्यूज है दो फ्यूज लगे हुए है वो चेक कर लें और उसका जो गेवल है ठीक है दोस्त मिलते हैं के लिए वीडियो में अगले नए जानकारी के साथ